Hamas क्या है? Hamas एक फिलिस्तीनी उग्रवादी समूह है जो Gaza पट्टी के कुछ क्षेत्रों को अपने नियंत्रण में रखता है। साथ ही वह इस क्षेत्र को एक Islamic State बनाना चाहता है। Hamas साल 2007 से Gaza पर शासन कर रहा है। इसके बीच Hamas ने Israel के साथ कई संघर्ष किए। इस युद्ध के बीच Israel ने भी Hamas पर कई जवाबी हमले किए हैं। Hamas समूह को Israel, संयुक्त राज्य अमेरिका, यूरोपीय संघ और Britain के साथ साथ अन्य देशों ने एक आतंकवादी समूह के रूप में घोषित किया है। वहीं Hamas को Iran का समर्थन प्राप्त है जो उसे हथियार तथा प्रशिक्षण मुहैया कराता रहता है। Gaza पट्टी क्या है? Gaza पट्टी Israel, मिस्र और भूमध्य सागर के बीच 41 किमी 25 मील लंबा और 10 किलोमीटर चौड़ा क्षेत्र है। यहाँ लगभग 2.3 मिलियन लोग रहते हैं जो दुनिया में सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व वाले क्षेत्रों में से एक है। Israel Gaza और इसकी तटरेखा पर हवाई क्षेत्र को नियंत्रित करता है। वहीं मिस्र Gaza के साथ लगी अपनी सीमा को नियंत्रित करता है। संयुक्त राष्ट्र की रिपोर्ट के अनुसार Gaza की लगभग 80 प्रतिशत आबादी अंतर्राष्ट्रीय सहायता पर निर्भर है। Israel-Hamas संघर्ष क्या है? West Bank और Gaza का क्षेत्र हमेशा से ही दोनों पक्षों के बीच संघर्ष का मुख्य कारण रहा है। West Bank और Gaza को फिलिस्तीनी क्षेत्र के रूप में जाना जाता है। इसके अलावा पूर्वी यरूशलेम और Israel को रोमन काल में फिलिस्तीन क्षेत्र का ही हिस्सा माना जाता था। बाइबल में ये यहूदी साम्राज्यों की भूमि के रूप में भी जाना जाता था, जिस कारण यहूदी इसे अपनी प्राचीन मातृभूमि मानते हैं, जिसे लेकर हमेशा से संघर्ष होता रहता है। Israel को 1948 में एक देश के रूप में मान्यता दी गई थी। हालांकि Israel के अस्तित्व को मान्यता न देने वाले आज भी इस क्षेत्र को फिलिस्तीन का हिस्सा मानते हैं। Hamas ने क्यों किया हमला? 7 अक्टूबर को Hamas ने बिना किसी चेतावनी के Israel पर हमला किया और यह हमला इजरायली फिलिस्तीनी तनाव के बीच किया गया है। इस हमले में Hamas के लड़ाके कई इजरायलियों को बंधक बना रहे हैं। वहीं ये भी कहा जा रहा है कि फिलिस्तीनियों के बीच अपनी लोकप्रियता बढ़ाने के लिए Hamas ने Israel के खिलाफ इस तरह का मोर्चा खोला है।